Hello everyone, chef Fatima में आपका स्वागत है। आज हम जो डिश बनाएंगे वो साउथ की फेमस sweet dish है। दिखने में तो ये सूजी के हलवे की तरह है, बट सिर्फ एक छोटे से चेंज की वजह से इसका टेस्ट सूजी के हलवे से बिल्कुल अलग है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Rava Kesari बनाने के लिए हम हाफ़ कप देसी घी लेंगे और इसमें से टू टेबलस्पून घी हम पैन में डालेंगे। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे दस काजू, जिसे हाफ़ में कट कर लेंगे और लाइट गोल्डन कलर आने तक या फिर एक मिनट लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। एक मिनट हो गया है और अब इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून किशमिश। किशमिश को भी काजू के साथ हाफ मिनट तक फ्राई करेंगे और अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी पैन में हाफ कप सूजी डालेंगे और सूजी को चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। चार मिनट हो गए हैं, अब इसे एक साइड में रखते हैं और अब एक दूसरा पैन लेंगे और उसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी और इसमें डालेंगे red orange food colour एक पिंच। मेरे पास केसर food colour नहीं था इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। अगर आपके पास केसर food colour हो तो आप दो पिंच डालें। और अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर और टू टेबलस्पून देसी घी। इस तरह देसी घी डालने से इसमें ग्लॉस बहुत अच्छा आता है। जब हम बाहर रेस्टोरेंट्स और होटल्स में Rava Kesari खाते हैं तो आपने देखा होगा उसमें घी बाहर आता है। उसकी वजह यही है कि घी इसमें सूजी के बराबर का डलता है। जितनी सूजी उतना ही घी डालेंगे तो बहुत अच्छा ग्लॉस और टेस्ट आएगा। अगर आप थोड़ा कम डालना चाहते हैं तो कम भी कर सकते हैं, बट ऑथेंटिक तरीका Rava Kesari बनाने का यही है कि जितनी सूजी उतना घी डालें। पानी में बॉयल आ गया है, अब इसमें सूजी डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर मिक्स करेंगे। इसमें लम्स नहीं आने चाहिए। सूजी में पानी सारा ऑब्जर्व हो गया है और अब इसमें टू थर्ड कप चीनी डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एक कप या हाफ कप चीनी भी डाल सकते हैं। सिर्फ चीनी को इस तरह सूजी में मिलाने से ही इसका टेस्ट सूजी के हलवे से बिल्कुल हटकर होता है। अब इसमें थोड़ा सा घी और डालेंगे। हाफ कप घी में से ही हमें थोड़ा थोड़ा घी डालना है और अब चीनी के घुल जाने तक मिक्स करेंगे। चीनी घुल चुकी है, अब बाकी का बचा हुआ घी भी हम इसमें डालेंगे। इसी के साथ डालेंगे केसर के कुछ धागे, जिसे मैंने थोड़े से गुनगुने पानी में सोक करके रख दिया था। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। अभी हम हाफ डालेंगे और हाफ हम garnishing के लिए बचा लेंगे। मिक्स करेंगे और बस Rava Kesari हमारा तैयार है। इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और इन्जॉय करें।